Welcome friends, welcome to your channel Learn and Grow. ये क्विक वीडियो है, एक प्रैक्टिकल एग्जांपल हम लेने वाले हैं। ये वीडियो होने वाला है DDC बेस्ड क्लासिफिकेशन जो है नाइनटीन्थ एडिशन पर। और एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि ये एक हमारे सब्सक्राइबर की डिमांड पर ये वीडियो है। और दूसरी चीज़ ये है कि जैसे हम DDC 19th edition पर ही क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, तो जो ट्वेंटियथ एडिशन है, ट्वेंटी थर्ड एडिशन है, तो एडिशन अगर हम चेंज कर देंगे तो हमारे कोड में स्लाइट वेरिएशन आ जाएगा। तो आप नाइनटीन्थ एडिशन का पीडीएफ लोड करिए और उसके बेस पे जो आंसर आएगा पैटर्न सेम रहेगा और ढूंढने का तरीका और कोडिंग सब सेम रहने वाली है। तो क्विकली हम शुरू करते हैं और इसमें ये देखते हैं कि हमें मटेरियल्स क्या चाहिए। जैसे DDC क्लासिफिकेशन जो नाइनटीन्थ एडिशन का अगर मैनुअल है, हार्ड कॉपी आपके पास, तो आप सॉल्व कर पाएंगे, या फिर DDC 19th edition का जो मैनुअल है वो सॉफ्ट कॉपी में हो आपके पास मोबाइल या लैपटॉप में, और या फिर कोई अन्य थर्ड पार्टी डॉक्यूमेंट है जो ओरिजिनल DDC पर बेस्ड है। तो आपको ये देखना होगा कि आपके जो कोर्स में आप जो पढ़ाई कर रहे हैं उसमें कौन सा एडिशन आपको रिकमेंडेड है। जैसे DDC 19th edition है, ट्वेंटियथ है या ट्वेंटी थर्ड है, क्योंकि एडिशन बदलने से बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं चेंज होती, लेकिन कोर्स में कुछ वेरिएशन आ जाता है, वो अपग्रेड होता है, अपडेट होता है। तो nineteenth edition majorly widely accepted है, तो हम नाइनटीन्थ एडिशन पर ही वीडियो बना रहे हैं। और सेम पैटर्न पर ही अगर आपका एडिशन चेंज है तो आप अपने एडिशन के हिसाब से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो एक क्विक रिवीजन, नाइनटीन्थ एडिशन जो है ईयर 1979 में आया था। वॉल्यूम 1 में इंट्रोडक्शन टेबल्स है, वॉल्यूम 2 शेड्यूल्स है, वॉल्यूम 3 रिलेटिव इंडेक्स है। तो कोडिंग करते समय हमको वॉल्यूम 1 volume 2 की ही मेन ज़रूरत पड़ती है। और वॉल्यूम 3 जो रिलेटिव इंडेक्स है उसके ऊपर भी वीडियो हम बनाने वाले हैं। रिलेटिव इंडेक्स के बारे में हम बाद में बात करेंगे। और जो टेबल्स इस्तेमाल होती हैं वॉल्यूम 1 में है टेबल्स हमारी नाइनटीन्थ एडिशन के, इसमें 7 तरह की टेबल हैं, 7 टेबल हैं। और जैसे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, टेबल 1 जो है standard sub division, table 2 areas, table 3 जो इंडिविजुअल लिटरेचर साहित्य का सब डिवीजन है, टेबल 4 में इंडिविजुअल लैंग्वेजेस का डिवीजन, और ये सारी टेबल आपके सामने है। टेबल 7 जैसे कि पर्सन है। अब टेबल का महत्व आपको बता दूं, अगर आपके जो क्वेश्चन दिया जाता है, जो बुक का कोड रहता है, नाम रहता है बुक का, जो टाइटल जिसको हम कहते हैं, उसमें कोई शब्द हमको टेबल से उठाना है शेड्यूल के बाद, तो हम इन टेबल का इस्तेमाल करते हैं और इनका डिवीजन टेबल वाइज दिया हुआ है। अब ये स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे DDC practical 19th edition PDF page number details, यानी कि अगर आप ऑनलाइन गूगल सर्च करके नाइनटीन्थ एडिशन आप, अ, डाउनलोड करते हैं तो जो पीडीएफ फाइल है उसके पेज नंबर लिखे हुए हैं, ताकि आपको ज़्यादा स्क्रॉल ना करना पड़े इधर उधर, क्योंकि आप अगर मोबाइल से करेंगे तो काफ़ी पेजेस हैं तो आपको स्क्रॉलिंग में ही टाइम वेस्ट होगा। तो इस पेज का आप या तो स्क्रीनशॉट ले लें या फिर आप जैसा भी आप समझें आप इसको नोट डाउन भी कर सकते हैं। तो देखिए आप फर्स्ट Summary जो है 10 मेन क्लासेस, वो पेज नंबर जो है 294 पे आपको मिलेगा। और ध्यान रहे कि ये पीडीएफ फाइल का पेज नंबर है, ना कि ओरिजिनल मैनुअल का। सेकंड Summary, थर्ड Summary, ऐसे ही हमारी डिटेल्ड Summary शेड्यूल्स में है, जैसे 0 0 0 1 0 0 किस पेज नंबर से किस पेज नंबर तक है वो इसमें दिया गया है।
तो आज का जो हमारे सब्सक्राइबर हैं एक, उन्होंने एक डिमांड डाली थी कि the prime minister of India को सॉल्व करके दिखाइए आप DDC पैटर्न पर। तो आज हम इसी को सॉल्व करेंगे, जिसमें हम डिटेल्ड स्टेप लेंगे और हमने जो कोड बनाएंगे उसमें हम देखेंगे उस कोड तक हम कैसे पहुँचे हैं। तो आइए टाइम ज़्यादा ना लेते हुए वीडियो को शॉर्ट ही रखेंगे पहले की तरह। तो आज का हमारा टाइटल है the prime minister of India. तो स्टेप वन की बात करें, जैसा आप लोग समझ गए होंगे अब तक हमने काफ़ी एग्जाम्पल डाल दिए हैं। तो फर्स्ट Summary जो होती है, हम मेन क्लास को ढूंढते हैं। तो ये देखिए आपके सामने दस मेन क्लासेस हैं, ज़ीरो ज़ीरो से लेके ट्रिपल ज़ीरो से लेके नाइन ज़ीरो ज़ीरो तक। ये मेन क्लासेस में ही जो DDC बेस्ड है, इन्हीं में से ही हमारा मेन क्लास चुना जाता है। तो अब the prime minister of India है, भारत के प्रधानमंत्री। तो ये विषय ये आपको दिमाग लगाना है, सोचना है कि किस विषय में आ सकता है। तो आप देख पा रहे होंगे कि थ्री ज़ीरो ज़ीरो जो है सोशल साइंसेज, उसमें मिलने की संभावना है हमको the prime minister of India का कोड जो शुरुआत करेंगे। तो मेन क्लास हम मान के चल रहे हैं अभी सोशल साइंसेज रहेगा। तो हमारी फर्स्ट Summary जो हो गई थ्री ज़ीरो ज़ीरो सोशल साइंसेज। ये स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन है। तो अभी ये रेड कलर में लिखा है थ्री ज़ीरो ज़ीरो, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये फाइनल कोड नहीं है, जस्ट ये स्टार्टिंग है। तो स्टेप वन उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। कहीं भी किसी वीडियो में कुछ भी डाउट है तो आप लोग प्लीज़ कमेंट करेंगे तो उसका सॉल्यूशन ज़रूर मिलेगा। तो आइए आगे बढ़ते हैं। अब हम स्टेप टू की बात करते हैं। स्टेप टू में हमें पता है कि सेकंड Summary में हमें ढूंढना है डिवीजन, हम लोग ढूंढते हैं। पहले हमारा मेन क्लास था, स्टेप टू में हमारा डिवीजन रहता है, जो main class code three zero zero हमने ढूंढा है। तो आपके स्क्रीन पे स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ मैं ताकि आपको समझ में आए। और ये सारी चीज़ें जो स्क्रीनशॉट में है वो आपको पीडीएफ ऑनलाइन डाउनलोड करनी पड़ेंगी, और जो पेज नंबर मैंने ऑलरेडी बता दिया है इस वीडियो के स्टार्टिंग में। तो आप देख पा रहे होंगे थ्री ज़ीरो ज़ीरो सोशल साइंसेस लिखा है, उसमें जो इसका डिवीजन है थ्री वन जीरो स्टैट के लिए, three two zero political science, three three zero economics के लिए, उसमें आप देखिए ये है थ्री फाइव ज़ीरो जो कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की बात करता है। तो prime minister of India title जो है इसमें सबसे ज़्यादा सूटेबल है, इसलिए हमने इसको चुना है अभी के लिए। तो सब डिवीजन में हमारा टॉपिक किस में आएगा, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में। तो हमारा कोड अब चेंज हो गया, अभी क्या बन गया हमारा code three five zero after second summary. तो दोस्तों हम लोग आगे बढ़ें तो थर्ड Summary में जाएंगे। उससे पहले मैं उम्मीद करता हूं कि आपको जो CONTENT है वो समझ में आ रहा है। तो CONTENT को आप शेयर, सब्सक्राइब, लाइक ज़रूर कीजिए, और कहीं कोई डाउट वगैरह है या कुछ क्वेश्चंस हैं तो आप प्लीज़ कमेंट में ड्रॉप करेंगे तो आंसर ज़रूर मिलेगा। तो थर्ड Summary की बात करें तो हमें सेक्शंस ढूंढने हैं थ्री फिफ्टी के अंदर। तो स्क्रीनशॉट आप देख पा रहे होंगे ये हमारी थर्ड Summary में है। तो अब थ्री फाइव ज़ीरो पब्लिक एडमिन था हमारा, उसमें अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको मिलेगा थ्री फाइव वन सेंट्रल गवर्नमेंट्स। तो सेंट्रल गवर्नमेंट्स में क्या है, the prime minister of India title suit हो रहा है तो हम इसकी तरफ बढ़ेंगे। तो थ्री फाइव वन में हमने वर्ड फाइंड आउट किया सेंट्रल गवर्नमेंट्स। तो हमारा कोड अब क्या हो गया थर्ड Summary के बाद थ्री फाइव वन। लेकिन तीन ही Summary होती हैं इसमें, उसके बाद हम शेड्यूल का इस्तेमाल करते हैं, ये आप लोगों को पता ही होगा।
तो अभी तो हमें कुछ मिला नहीं PRIME MINISTER जैसा, तो हम 351 तक तो एकदम सही गए हैं। उसके बाद हम लोग शेड्यूल्स का इस्तेमाल करेंगे जिसमें डिटेल्ड Summary देखते हैं, यानी कि इसके सेंट्रल गवर्नमेंट्स के अंदर भी जो डिविजन्स दी गई हैं उसका हम लोग इस्तेमाल करेंगे। तो नेक्स्ट स्टेप की तरफ हम बढ़े तो डिटेल Summary आता है। ये देखिए जो पेज नंबर है आपके सामने एक स्क्रीनशॉट दिया गया है, वो डिटेल्ड Summary का है, यानी कि 351 जो शेड्यूल्स में है आप वहाँ जाएंगे तो ये आपको Summary दिखाई पड़ेगी। इसमें आप लोग ध्यान से देखेंगे तो आपको दिखाई पड़ेगा 351 के बाद डॉट और 003 जो है general considerations of executive branch, ये जो है इसके अंदर हमें मिलने की संभावना है। The PRIME MINISTER OF INDIA जो टाइटल है। उसके बाद आप देखेंगे तो अभी हमने इसको ले लिया है 351.003 general consideration of executive branch. फिर आप उसके नीचे आएंगे तो 003 में ही देखेंगे, क्योंकि ये हमारा <clears throat> सब जिसके अंदर का डिवीजन है वो ये दिखाता है, और उसके अंदर भी हमें ढूंढना होगा PRIME MINISTER word कहाँ फिट बैठता है। तो आप देखेंगे डॉट ज़ीरो ज़ीरो थ्री वन थ्री में लिखा हुआ है presidents, premiers and related types of chief executives, example chancellor, prime ministers. तो यहाँ से हमने जो ये है PRIME MINISTER word हमको एग्जैक्टली मिल रहा है कि अगर हम प्रधानमंत्री की बात कर रहे हैं तो ये जनरलाइज टर्म है। तो हम क्या करेंगे, इस कोड को हमने अभी के लिए ग्रीन में लिखा, जैसे 351.003 ऊपर था उसका डिवीजन, उसके अंदर भी जो डिवाइड करके लिखा हुआ है एक माइक्रो लेवल पे जाके जहाँ PRIME MINISTER word है तो डॉट ज़ीरो ज़ीरो थ्री वन थ्री, तो यानी PRIME MINISTER के लिए हमको वर्ड मिल गया है डिटेल्ड Summary में। तो हम ये कोड लेकर चल रहे हैं 351.00313 फॉर PRIME MINISTER। उम्मीद है आपको ये स्टेप्स समझ में आ रहे होंगे। तो दोस्तों इसके बाद हम देखेंगे कि इंडिया के लिए हमें कोड ढूंढना है क्योंकि PRIME MINISTER OF INDIA है। तो इंडिया कोड आप लोग जानते ही हैं, टेबल 2 में जो हमारा स्टेप 5 है जो कोड फॉर इंडिया के लिए, तो हम टेबल 2 में ढूंढते हैं एरिया। एरिया में गए तो आप जब ढूंढेंगे तो, अ, डैश फाइव फोर इस्तेमाल होता है हमारा इंडिया के लिए। तो हाइफन, हाइफन भी कहते हैं इसको, डैश भी कहते हैं, जो फाइव फोर के पहले लगा हुआ है। तो इंडिया का हमको कोड मिल गया। और सबसे ज़्यादा जो दिक्कत आती है कई बार स्टूडेंट्स जो हैं वो ढूंढ लेते हैं कोड्स अलग-अलग कैसे भी किसी भी मेथड से, रिलेटिव इंडेक्स में जाके डिक्शनरी मेथड से या सर्च करके ढूंढ लिया, लेकिन उसको लिखने का तरीका भी हमारा सही होना चाहिए। तो सेम चीज़ जो है अलग-अलग फील्ड में अलग-अलग तरह से एग्जीक्यूट होती है। इसमें हम कोड को कैसे लिखेंगे आइए देखते हैं। अभी हमको इसमें PRIME MINISTER भी मिला, इंडिया भी मिला, लेकिन इन दोनों का जो लिंक बनेगा आपस में वो देखिए हमको ऐड करना होगा zero nine for geographical treatment for area.
यानी कि एरिया क्या है हमारा, इंडिया है। तो कहाँ से हम जीरो नाइन ऐड कर रहे हैं, स्टैंडर्ड सब डिवीजन से। ये जो अभी स्क्रीनशॉट आपकी स्क्रीन पर आया है ये स्टैंडर्ड सब डिवीजन का Summary है। इसमें आप देखेंगे zero nine historical and geographical treatment. तो हम लोग एरिया का क्या है, जोग्राफिकल ट्रीटमेंट, यानी कि तो इसलिए इंडिया में हम लोग zero nine standard sub division से ही लगाएंगे। और इसका आप जो क्यों लगाएंगे क्वेश्चन ये भी हो सकता है कि कई बार हम लोग डायरेक्ट भी लिखते हैं। तो आप टेबल टू एरियाज़ के ऊपर जो इंस्ट्रक्शंस लिखी हैं, जहाँ से हमने इंडिया को ढूंढा, उसमें आप अगर पढ़ेंगे तो आपको इंस्ट्रक्शंस मिलेगा ऐसा ही। The following notations are never used alone. ये जो लिखा हुआ है ये कभी इस्तेमाल अकेला नहीं होता है, या तो ये डायरेक्टली यूज़ होता है, इधर डायरेक्टली when so noted, या तो डायरेक्टली यूज़ होता है, या फिर जब दिया गया है कि इसको डायरेक्टली लगाना है, या फिर through the interposition of standard sub division notation zero nine from table one. या तो आप जब ढूंढ रहे हैं अपना टाइटल उसमें ही दिया गया कि इसको डायरेक्ट लगाएं, जैसे हम लॉ के केस में पढ़ते थे तो लॉ वाला कोई आप एग्जाम्पल लेंगे अगर जिसके टाइटल में लॉ आता है, कानून, तो उसमें डायरेक्ट लिखा रहता है कि एरिया कोड आप डायरेक्ट ऐड कर सकते हैं। और नहीं लिखा हुआ क्योंकि हम PRIME MINISTER हमने ढूंढा है और उसमें कोई इंस्ट्रक्शन ऐसा नहीं था और हम एरिया लगाना चाह रहे हैं तो हमको ज़ीरो नाइन लगाना ही पड़ेगा क्योंकि हम जोग्राफिकल ट्रीटमेंट दे रहे हैं इंडिया को PRIME MINISTER के साथ। तो ये इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करेंगे आप जितना, उतना आपका कोड सटीक बैठेगा और आपका जो एग्जामिनेशन है या असाइनमेंट्स वगैरह हैं वो क्वेश्चंस सही रहने वाले हैं। तो आगे बढ़ते हैं। तो अब फाइनल स्टेप की बात करें, हमने कोड ढूंढ लिया step by step PRIME MINISTER का और इंडिया का भी। फाइनल स्टेप की अगर हम बात करें तो इसमें आप देख पाएंगे मैंने स्पेस देके लिखा है ताकि आपको समझ में आए कि किसके लिए हम क्या इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आप देखेंगे three five one dot zero zero three one three हमने ढूंढा था PRIME MINISTER के लिए। ऑफ इंडिया है तो हम इंडिया का जोग्राफिकल ट्रीटमेंट जो इंस्ट्रक्शन के हिसाब से है तो हम ज़ीरो नाइन बीच में ऐड ज़रूर करेंगे क्योंकि इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है स्टैंडर्ड सब डिवीजन में। और इंडिया कोड हमारा है फाइव फोर, तो इसका जो फाइनल कोड बनकर आएगा वो बन जाएगा three five one dot zero zero three one three और उसके बाद ज़ीरो नाइन फाइव फोर। ये हमारा कोड रहने वाला है the PRIME MINISTER OF INDIA के लिए। एक बार और रिमाइंडर डालना चाहूँगा कि ये हमारा नाइनटीन्थ एडिशन बेस्ड जो हमने कोड बनाया है, हो सकता है कि आप ट्वेंटियथ एडिशन या ट्वेंटी थर्ड एडिशन का मैनुअल लोड किया हो तो उसमें PRIME MINISTER का ही कोड चेंज हो गया हो, क्योंकि एडिशन में थोड़ा बहुत वेरिएशन वो कर देते हैं। तो नाइनटीन्थ एडिशन के हिसाब से अगर आप समझ गए क्वेश्चन को, एडिशन कोई सा भी हो, अगर आप पैटर्न और सीक्वेंस और कॉन्सेप्ट समझ गए कि इस टाइटल को कैसे बनाया गया है, तो एडिशन से कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है। उम्मीद है आपको इसका सॉल्यूशन मिल गया होगा। और एक क्वेश्चन आप लोग प्रैक्टिस करिएगा, the president of India, easy question है, आपके पास कोई भी एडिशन हो आप आंसर डालिए और एडिशन भी कमेंट करिए कि आपने इसका आंसर किस एडिशन से उठाया है। और चैनल को प्यार देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Please subscribe, share, like and comment. Thanks.